जिले में गुरुवार को सुभा से ही काले बादल चाय रहे और दोपहर बाद तेज गरज के साथ जमा जम बारिश सुरू हो गई इस जोरान शहर के कई इलाकों में जल भराओ की इस्तिती उत्पन्न हो गई वहिया बारिश किसानों के लिए वर्दान साबित हो रहा है बारिश के बाद खेतों में धान की रुपाई तेज हो गई है इस दोरान गाउं गाउं में किसान और मजदूर रुपाई में व्यस्त हो गए हैं आपको बता दे कि जिले में मानसून अब पूरी तरह सक्रियो हो चुका है इसकी वज़े से दस दिनों से रुक रुक कर बारिस हो रही है गुरुवार को भी पूरे दिन यही इस्तिती बनी रही मौसम विभाग के अंसार कुछ दिनों तक मौसम के ऐसे ही बने रहने की संभावना है ठुकर रह प्रिका प्रिक्ती ही जिये रुक क lijू झुक केऊाव मौसम थे बनाती के वावना की स्भावना यहीं कर दो वाकषिफजब क करीता है झाल, झाल, झाल.